आखिर क्या है kk Pathak के चुप्पी का राज? क्या तूफान आने से पहले समंदर शांत है, या फिर kk Pathak का सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, या कोई और मन में कुछ चल रहा है, या फिर वेट एंड वॉच की स्थिति में है kk Pathak? हम सारी बातों पर चर्चा करेंगे, ऐसी ऐसी बातें बताएंगे जो गलियारों में चल रहा है और जो पहुंच नहीं रहा है, जो बातें छन के आ रहे हैं विभाग से, सरकार से, राजनीति से, ऑफिस से जो बातें छन के आ रही है उसे हम बताने का प्रयास करेंगे। पूरा एनालिसिस करेंगे कि kk Pathak पाठक के चुप्पी का राज क्या है और kk Pathak का अगला प्लान क्या है। नमस्कार, मैं हूं अभय कुमार, आप देख रहे हैं अपना प्यारा चैनल Thoktantra, जिसमें हम हर मुद्दे पर चर्चा करते हैं। फिलहाल अभी हम चर्चा कर रहे हैं शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk Pathak. kk Pathak की चुप्पी सरकार बदलवाने तो नहीं आए थे। kk Pathak को मुख्यमंत्री ने मनाया था, जैसी मीडिया में खबरें आ रही थी। अब हम चर्चा करते हैं kk Pathak के हम शुरू का जो कार्यकाल देखते हैं। जब kk Pathak शिक्षा विभाग में आए, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आए, तो सबसे पहले अपने मंत्रालय को ठीक किया। आप सचिव को समझिए कि उनके लिए कर्फ्यू लगा दिया मंत्रालय में, उनको आना जाना बंद कर दिया, मंत्री जी के होश ठिकाने लगा दिए, मंत्री चंद्रशेखर को भी सही से नहीं रहने दिया। अब उसके बाद kk Pathak ने शिक्षा विभाग में ऐसा ऐसा बदलाव किया, ऐसे ऐसे आदेश निर्गत किए और खुद जाकर स्कूलों में जांच किया। उसके बाद शिक्षा विभाग में kk Pathak के नाम का खौफ चलने लगा। जैसे था ना कि बेटे सो जाओ नहीं तो गब्बर आ जाएगा, उसी तरह शिक्षकों में चर्चा होने लगी, समय पर स्कूल जाओ नहीं तो kk Pathak आ जाएगा। तो kk Pathak का वो पहला कार्यकाल, जब वो छुट्टी से पहले जब थे, तब उनका एक सिक्का चल रहा था। इसी बीच कई विवादास्पद फैसले लिए, मंत्री से लड़ाई हुई और मंत्री के लिए भी समझिए कि मंत्री का विभाग और मंत्री को ही तड़ीपार कर दिया था। उसके बाद से kk Pathak छुट्टी पर जाते हैं और सबसे बड़ी बात है, उससे पहले बीपीएससी टीआरई वन की परीक्षा समय पर लेना, समय पर रिजल्ट जारी करना और उसको बढ़िया से फिर उसके बाद समय पर शिक्षकों को विद्यालय मिल जाना, यह बड़ी बात है, इनकी उपलब्धि में गिनी जाएगी। विद्यार्थियों की संख्या स्कूलों में बढ़ना और बहुत सारे फर्जी विद्यार्थियों का नामांकन कटना, यह अच्छे कामों में kk Pathak का आता है। उसके बाद कई विवादास्पद फैसले हुए हैं उनके, काफी चर्चा इस पर हो गई है, इस पर चर्चा करने से समय बर्बाद होगा। अब हम बात करते हैं जब kk Pathak छुट्टी पर चलेगा।
के के पाठक जब छुट्टी पर चले गए तो कहा जा रहा था तीन दिन में आ जाएंगे, फिर समय पर समय बढ़ते जा रहा था। तो मीडिया में यह खबर आई, जो छन कर बातें आई थी कि मुख्यमंत्री ने खुद kk Pathak को मनाया था। आते ही चंद्रशेखर से लड़े, उसके बाद ठंडी की छुट्टियों को कैंसिल किया, पित्त पत्र निकाले, बहुत ड्रामा हुआ, छुट्टियों को लेकर बहुत हंगामा हुआ। हालांकि पटना के डीएम चंद्रशेखर, एक चंद्रशेखर की विदाई करवा दिए, तो लोगों ने कहा कि मुख्यमंत्री से यही समझौता हुआ था कि शिक्षा मंत्री को हटाया जाए। शिक्षा मंत्री को हटवाने kk Pathak आए थे और शिक्षा मंत्री को हटवा दिया। उसके बाद जब kk Pathak दोबारा आए तो सरकार ही बदल गई, मतलब नीतीश कुमार का पार्टनर ही बदल गया। तो लोग यह भी चर्चा कर रहे हैं कि kk Pathak जो है सो गठबंधन तोड़वा दिया। क्या kk Pathak में इतनी पावर है, इतना रखते हैं दमखम कि नीतीश कुमार को जो कहें वह करें, और उनके कारण गठबंधन टूट गया। kk Pathak यहां आए थे, गठबंधन तोड़वाने आए थे, तो उसके बाद kk Pathak अचानक खामोश क्यों हो गए? मैं इसका पुष्टि नहीं करता हूं कि गठबंधन उन्होंने तोड़वाया है, लेकिन जो चर्चा हो रही है, अगर खामोशी के पीछे राज क्या है, क्यों kk Pathak का खौफ धीरे धीरे खत्म होते जा रहा है और kk Pathak के फैसले के खिलाफ शिक्षक संगठन भी खड़े हो रहे हैं। आप गौर कीजिए, kk Pathak एक ट्वीट पर, एक वीडियो, एक इंटरव्यू पर जहां ख्याल रखते थे कौन सा शिक्षक मीडिया में बयान दिया है, कौन सा शिक्षक सोल-, सोशल मीडिया पर या शिक्षक या अधिकारी क्या लिखा है, क्या बोला है, उस पर उसका ज्ञान लेकर तुरंत कार्रवाई करने के लिए जाने जाते थे। और विद्यालय का, हर विद्यालय में जहां भी कंप्लेन मिलती थी, अखबारों में छप जाती थी, उस विद्यालय में आ धमकते थे। अब kk Pathak का जो रुतबा था, जो हनक थी, वह कहां गया? तो उदाहरण के लिए मैं बता दे रहा हूं कि बीपीएससी टीआरई 2.0 परीक्षा हो गई और उसके बाद उनका जो, ए, मिलना था, क्या मिलना था उसको तो हम नियुक्ति पत्र भी नहीं कह सकते हैं, प्रोविजनल नियुक्ति पत्र जो मिलना था, प्रोविजनल ज्वाइनिंग मिलना था, ज्वाइनिंग मिल गया। अब उनकी ट्रेनिंग, जहां देखिए टीआरई 1 में ट्रेनिंग समय पर हुआ था और टीआरई 2 के जो ट्रेनिंग के बाद है तो जगह जगह से शिकायतें आ रही हैं, जगह जगह से शिकायतें आ रही हैं। कहीं मिल रहा है कि खाना खराब मिल रहा है, व्यवस्था खराब है और ट्रेनिंग के नाम पर कुछ नहीं हो रहा है, सिर्फ अभ्यर्थियों को वहां रखा जा रहा है, घटिया से खाट घटिया खाना दे रहा है, हंगामा हो रहा है, लोग kk Pathak को बुला रहे हैं, kk Pathak नहीं आ रहे हैं।
के के पाठक कोई कार्रवाई भी नहीं कर रहे हैं और अब तक शिक्षकों को नवादा अगर कुछ जिलों को छोड़ दे तो उन्हें विद्यालय भी नहीं मिला है। अब बहाली में अफरा तफरी का माहौल है, शिक्षा विभाग में अफरा तफरी का एकदम माहौल है, बहाली को लेकर भी अफरा तफरी का माहौल है। जहां पहले चरण के जो शिक्षक की नियुक्ति हुई थी, रोज खबरें आती थी, फलाने जगह से इतने शिक्षक, तो 200 शिक्षक, 15 शिक्षक, 20 शिक्षक, 30 शिक्षक फर्जी पकड़े गए। लेकिन अब थंब इंप्रेशन से जहां जांच करने की बात थी, वह थंब इंप्रेशन वाला काम भी नहीं हो रहा है, कोई नहीं पकड़े जा रहे हैं। अफरा तफरी का माहौल है, अधिकारियों को लग रहा है क्या करे क्या नहीं करे, और स्थिति यह बनती जा रही है कि अब शिक्षा विभाग जैसे लग रहा है कि सुस्त पड़ा हुआ है। शिक्षा विभाग में घोटालेबाजों का बोलबाला हो गया है। हम इसलिए कह रहे हैं कि अफरा तफरी बहुत इस चलते हो रहा है, प्रशिक्षण के नाम पे खाना पूर्ति हुई, बेपटरी पर चला गया शिक्षा विभाग। और निगरानी जिसको के के पाठक निगरानी करने के लिए दिए थे, जिम्मेवारी दिए थे, जिनको निगरानी करने के लिए जिम्मेवारी दिए थे, अब वह भी सेटिंग कर लिए हैं। सेटिंग कर लिए है निगरानी और विभाग में, शिक्षकों में, प्रधानाध्यापकों में, और जो आउटसोर्सिंग से निगरानी के लिए रखे थे उन सारे लोगों में गठबंधन हो गया। उधर सरकार की गठबंधन टूटी है, इधर यह गठबंधन शुरू हो गया है। यह गठजोड़ का नतीजा है कि शिक्षा विभाग बेपटरी पर है और भ्रष्टाचार धीरे धीरे व्याप्त हो गया है। लूट भटी नहीं, लूट के भागीदार बढ़ गए हैं जो निगरानी के लिए रखे गए थे। अब जब याद कीजिए, जब दूसरे बार जब आए के के पाठक तो उनकी उपलब्धि क्या रही है? लड़ाई के अलावा कुछ नहीं कर पाए हैं, सिर्फ लड़ाई। कौन सी लड़ाई? लड़ाई की चर्चा है। आते ही मंत्री जी हटे, आते ही डीएम साहब से लड़ गए, ठंडा के छुट्टी कैंसिल किया और तरह तरह के कई निर्णय ऐसे हुए। उसके बाद जब छुट्टी देने की बात करें, डीएम पर जिम्मा डाल दिया कि हंड्रेड परसेंट आप छात्रों का उपस्थिति लाइए। अब बड़ा सवाल यह है, के के पाठक के चुप्पी का राज क्या है? सुधार शिक्षा विभाग में सुधार अभियान पर ब्रेक क्यों लग गया है? तो चर्चा यह हो रही है कि के के पाठक दोबारा सिर्फ गठबंधन तोड़वाने आए थे और या फिर K K Pathak wait wait and watch की स्थिति में है कि कौन सा मंत्री किस व्यक्ति को शिक्षा विभाग मिलता है और किस व्यक्ति को नहीं मिलता है। अभी तो ज्यादा ग्रहण यह लगा हुआ है कि दूसरे चरण का जो शिक्षक बहाली की प्रक्रिया हुई बीपीएससी से, उसमें भी शिक्षकों को विद्यालय का भी आवंटन नहीं मिला है, विद्यालय ही नहीं मिला है और पूर्ण रूप से नियुक्ति पत्र ही नहीं मिला है। जहां ट्रेनिंग के नाम पे खाना पूर्ति हुई, के के पाठक खामोश रहे। के के पाठक का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है क्या? क्या कारण है?
K K Pathak का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है या के के पाठक अभी शांत हो रहे, वेट एंड वॉच कर रहे हैं? लोग इतना तक तो कह रहे हैं कि तूफान आने से पहले समंदर शांत हो जाता है। तो के के पाठक अभी शांत हैं और अचानक फिर तूफान आने वाला है और फर्जी शिक्षकों पर और खास करके कामजोर शिक्षकों पर और शिक्षा विभाग में जो बने हुए, जो गठजोड़ कर लिए हैं घोटालेबाजों से, उन पर फिर शिकंजा कसने वाला है और एक बार फिर से हड़कंप मचने वाला है। लेकिन के के पाठक के सामने सबसे बड़ी चुनौती है, सबसे बड़ी चुनौती यह है कि T R E three, B P S C T R E three का परीक्षा समय पर करवाना, क्योंकि नई सरकार चाहती है कि जो बीपीएससी ने शेड्यूल अगस्त में जा, जारी किया था 24 अगस्त की परीक्षा के लिए, उसे मार्च में ही लेना चाहती है। तो सबसे पहले रिक्तियां मनवाना, मंगवाना, सभी जगह से रिक्तियां मंगवाना। और सबसे बड़ी चुनौती यह भी है कि जो बीपीएससी टीआरई टू, टू पॉइंट जीरो वाली जो बहाली हुई है, सभी को विद्यालय मिलना, नियुक्ति मिलना, और जो सुधार अभियान चला था जिसमें शिथिलता आ गई है उसे फिर से गति देना। तो के के पाठक शांत क्यों हैं, आप भी समझिए। क्या के के पाठक के मन में कोई नया प्लान चल रहा है या फिर सिर्फ सरकार से गठबंधन तोड़वाने आए थे, या फिर के के पाठक शांत इसलिए हैं कि कौन मंत्री बनते हैं और नीतीश कुमार फिर से उन्हें मनाने जाएं। तो दोस्तों, यह तो के के पाठक के लेकर जो चर्चा हो रही है उसकी मैं बात कर रहा था। और जो भी मैं तथ्य दिया हूं डाइट के संबंध में और खाना खराब मिल रहा, ट्रेनिंग के नाम पर घपलेबाजी हो रही है, ये सारे बातें मीडिया में है, पब्लिक में है, पब्लिक डोमेन में है, उन सारी बातों को मैं बताया हूं। तो दोस्तों, आपका क्या कहना है, आपका क्या विचार है, क्या के के पाठक शांत क्यों है, जरूर अपना राय दीजिएगा। और दोस्तों एक चीज और है कि चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे यूट्यूब अभी बता रहा है, मेल भेज रहा है कि जितने लोग चैनल देखते हैं उसमें 90% लोग सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं। तो आपका सब्सक्रिप्शन मुझे बहुत ताकत देता है। वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसी तरह से हर मुद्दों पर बात <clears throat> जानकारी रखने के लिए, हर मुद्दे से जुड़े रहने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।